हेलो गाइस आपको एसके बुडिर चैनल में आपको स्वागत है अब हम आपको दिखा रहे हैं जो मंदीर से हम बाहर आ चुके हैं अब इधर जो है हम तलाओ के पास आ रहे हैं तलाओ दिखाते हैं यहां का है कि अब हम लोग जा रहे हैं तलो की तरफ कि अलå के तरफ रहां यहां जो आपको अब आपको पीड हैं कि अविलिंग करें गार जो आ उटके लेकार करें आपको जो पर आपके ने पर आपकोंगार शेक्रेक्षा घर को खेंव है कि यह जो है पिछाना हुआ है स्टेन है हम लोग बारी आज लगाए कि भीर ज्यादा है इधर से आएंगे और इधर जो है को साला है मंधिर के इधर को साला है आप दिखाई देगा दिखा हुआ है को साला आप पहले तो बहुत भाई है और यह तलाओ इधर जाके तलाओ का आपका वीडियो दिखाएंगे और यहां पर जल सुचाले कुछ लिखा हुआ है और यहां पर यह तलाओ है जो मंदिर का जो तलाओ है और यह तलाओ और रच्छी को पोना में जो है यह तलाओ बना हुआ है इधर से अब बावो उधर मज्या अब उधर मज्या उधर मज्या और इसी में जो है फ्रेंड जो कमल का जो फूल होता है वह बहुत काफी मात्रा में होता है अब जो है सूख चुका है जो कमल का जो फूल होता है वह बहुत जैदा मात्रा में होता है और पानी के लेवल भी बहुत आज नीचे है पानी के लेवल इसलिए हमको लग रहा है नीचे किया हुआ है क्योंकि दासारे चल रहा है पबलिक बहुत जैदा ही आ रहा है और देखिए कितने जैदा कमल का फूल सूख चुका है बहुत बड़ा तलोव है और इसमें जो है मचली बहुत बड़ा बड़ा है इस तलोव में हम लोग जो पानी जब यहां तक राते थे इसमें नीचे दब गया है कि इसमें देखिए कमल फूल कितने मात्रम हैं कभी आप कमल फूल देखे होंगे तो बताईए कैसा है कि बहुत अच्छा लगता है इसमें जो कमल पूरा खीले ही रहता है बहुत अच्छा आप तो सुप चुका है क्योंकि सीजन खतम हो गया है वीज बचे गया है और यह देखिए पारो जी यहां पर सुटिंग करवा रहा है मगर इसको हसी आ जाता है चुचिंग इससे होता ही नहीं है यह देखिए है तो मेरा मजाक बना रहे है तो कमेंट करके दिशने ममी वह भी खुला है मेरा डॉल्फिन मच्छी पकरने के लिए सोच रहा है मैं कुदू की न कुदू वही देख रहा है वहाँ पर मच्छी आप राची क्या देख रहे है कि मच्छी दिखाई दे रहा है अच्छा सांस लेता होगा ना मच्छी देख रहा है मच्छी देख रहे हैं पानी के कम है लेवली इसली उस पे वह खुला हुआ है हाँ उस पे भी चलेंगे चलिए गाइस तो हम यहाँ पे आपको दिखा दिये है काली जी का मंदीर का जो है जल सरोवर तलगव जो है यही है और यही जल सरोवर तलगव है जो निर्मान जो है दो साल लगबग जो है इसको पानी डाले हुए हो गया है नहीं तो पहले सुखा हुआ रहता था पहले जो हम आये थे तो पूरा इसमें पेड़ पोदे बहुत बड़े बड़े थे मगर आज का डेट में जो है इसको इतना अच्छा बना दिया गया है इतना अच्छा बना दिया गया है जो यहां पे तूरे सुमने आता है काली जी मंदिर जो यहां पे जो है यहां पे देखने के लिए जो है यह जल सरोवर के पास में यहां पे तलगव है यहां पे आता है इसके जो तलाओ का जो है किनारे किनारे जो है सबसे मज़े के बात यह है जो यह पेड लगा हुआ है बहुत नाजारा यह अच्छा बनाता है यह पेड क्या चीज का पेड है यह तो मेरों को पता नहीं है मगर कुछ ऐसे ही लगता है जैसे हम लोग का गाउं में जो है जो पिंड में हम लोग का जो है नदी है उसका किनारे जो है यह पेड होता है तो हम लोग इसको जारू के तरह यह पेड देख रहा है जैसे जारू नहीं होता है वैसे ही यह पेड लग रहा है मगर लग नहीं रह है और इधर पूरा पार्किंग बना दिया है जो जाने का जो रास्ता है वो बंद कर दिया गया है क्योंकि पेड़ इतना घना लग गया है जो साफ किरावी जो है लाता है इतने दूर जो है आदमी को आने जाने के लिए यह जो है बनाया गया हुआ है और मेरे पारो जी के देखिये उधर वीडियो बना के चुपके चुपके आ रहा है किसी को पता ना चले हम वीडियो बनाए हैं यह देखिया आ गया है अब हम लोग चलते हैं अगले वीडियो में आपको हम दिखाएंगे और हमारे चाइनल को जो है आप लोग सस्क्राइब कर दीजिए लाइक कर दीजिए क्योंकि आज मंदीर का आपको फोटो विल्कुल वीडियो आपको देखने के लिए मिलेगा हमारे चाइनल पे हमआरे वीडियो मिल जाएगा मंदीर का चलिए हम यहां से मिलेगे भाकरा के तरफ तो उधर का वीडियो आपको दिखाएंगे पर शूटिंग अब तो 단क मिलानी होगा यहां पर रखते हैं है